हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की जो चर्चा है ये आपके अपने मंथली लव राशिफल के विषय में है और ये मंथली लव राशिफल है अप्रैल 2024 का। और इस अप्रैल 2024 के मंथली लव राशिफल में आज हम ये जानेंगे कि जो हमारे वृश्चिक लगन राशि के मित्र हैं उनकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है इस अप्रैल 2024 में। और जैसा कि आप जानते हैं, अगर आप हमारा प्रोग्राम देखते हैं तो हम कुछ मुख्य ऐसे पॉइंट्स हैं जिन पर हम विशेष रूप से बात करते हैं, जिसमें कि सबसे पहला पॉइंट जो है वो है सिंगल जातक। यानी कि अगर अभी आपके जीवन में कोई आपका मित्र नहीं बना है और आपने चाहे पहले सोचा या नहीं सोचा, कारण क्या रहा क्या नहीं रहा उसमें हम नहीं जाते, कि अभी करंटली आप पूरी तरह से सिंगल हैं। लेकिन सिंगल होते हुए भी कई बार ये भी बातें, ऐसा तो नहीं है, इंसान है हम लोग भी, तो व्यक्ति के विचार तो मन में आते जाते रहते ही हैं, अच्छे भी आते हैं बुरे भी आते हैं। तो अगर आप सिंगल हैं तो क्या आपके भी मन में कुछ ऐसा विचार पैदा हो रहा है कि भाई आप भी अपना कोई मित्र बनाएं? तो ये तो विचार जब भी आते हैं इस तरीके के, जब ग्रहों का संकेत होता है, ग्रहों का सपोर्ट होता है, और कितना सपोर्ट है कितना नहीं है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो साथियों के ये जो चीज़ें हैं आपसे बताऊंगा कि देखिए, जो सिंगल हैं, अगर आपने कोई पसंद कर लिया है अपने लिए, या पसंद मान लीजिए अभी आपने पसंद किया है और आपने उसको एक्सप्रेस नहीं किया, सिर्फ मन ही मन आप उसको पसंद करते हैं, या एक्सप्रेस कर दिया आपने अपनी इच्छा, तो कितनी बात आगे बढ़ेगी कितनी नहीं बढ़ेगी, या आपने सीधे सीधे उनके सामने प्रपोज कर दिया या करना चाहते हैं, ये जो भी ऐसी चीजें हैं ये सारी चर्चा का विषय है, इन पर बात करेंगे। और दूसरा पॉइंट रहेगा कि आप अगर लिव इन रिलेशन में चल रहे हैं या आपका कहीं पर किसी अपने मित्र के साथ लव अफेयर चल रहा है, तो उन चीज़ों को लेकर के हालात कैसे बनेंगे इस अप्रैल 2024 में, और कितना आप उसको एंजॉय कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। पॉइंट नंबर थ्री रहेगा कि भाई आपका विवाह का योग बनेगा क्या इस महीने, अगर आप रिलेशनशिप में हैं या अफेयर आपका चल रहा है और आप मैरिज करने की प्लानिंग भी अगर मान लीजिए साथ की साथ कर रहे हैं, तो क्या उसमें सक्सेस हो पाएंगे? अगर ऐसी प्लानिंग है तो कोई कोई योग बनेगा क्या इस महीने? और तीसरी बात ये कि भाई जो पॉइंट है तीसरा, वो ये कि मैरिड कपल्स अगर आप हैं, महिला हो या पुरुष, तो आपके लिए वैवाहिक जीवन इस महीने कैसा रहने वाला है आपका। वैवाहिक जीवन के बाद आ जाते हैं अब एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स पर कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का कोई योग है क्या इस महीने आपके लाइफ में, बनेगा क्या? और साथियों अगर है तो भी बताएंगे, और अगर नहीं है, मान लीजिए आप कहते हैं कि पहले से हमारा तो है, तो इस महीने कैसा रहेगा उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। और अंत में बात करेंगे कि भाई आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चल रहे हैं, आपके पर्सन ने आपको सोशल मीडिया पर ब्लॉक किया हुआ है, आपसे बातचीत नहीं हो रही है, आप और उनके बीच में किसी भी प्रकार का कोई कम्युनिकेशन नहीं है, किसी भी तरह से नहीं है, लेकिन आपकी इच्छा बहुत है कि आप उनके साथ दोबारा से अपनी उसी रिलेशनशिप को देखना चाहते हैं। तो ये उन्हीं लोगों के लिए है ये बात जो आज हम बताने जा रहे हैं। तो साथियों, सबसे पहले जो हमारे वृश्चिक लगन राशि के सिंगल जातक हैं उनके विषय में करेंगे बात। मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो महीना है, इस महीने के आरंभ से और महीने के कम से कम मध्य तक देखिए ग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार की है साथियों कि मैंने जैसा कहा कि सिंगल को लेकर के बात कर रहे हैं हम, जो सिंगल जातक हैं, बेशक आप पसंद कर रहे हैं लेकिन जो ग्रहों के ओर से संकेत हैं वो कुछ ऐसे हैं कि आप अपने आप में भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहेंगे और कंफ्यूज इतने ज़्यादा हो जाएंगे कि आप ये नहीं समझ पाएंगे कि आफ्टर ऑल मुझे करना क्या है, आगे स्टेप क्या लेना चाहिए, क्या स्टेप लेना चाहिए। कभी सोचेंगे आप ऐसा करें, कभी सोचेंगे वैसा करें, कभी सोचें ना करें, कभी सोचेंगे कि अच्छा चलो करते हैं। ये इस तरीके की एक दुविधा आपके मन में बनी रहेगी। और उसका कारण यह है कि चार चार ग्रह जो हैं उनका योग बना हुआ है आपके पंचम भाव में, सूर्य, बुध, शुक्र और राहु, जिसके कारण ऐसी स्थिति बनेगी। आप चाहेंगे भी, अपने उस मित्र को पसंद भी करेंगे, कुछ सोच करके पीछे भी हटेंगे, लेकिन ये सारी चीजें आप ये ना भूलें कि वो मित्र कहीं ना कहीं आपको नोटिस कर रहा है बहुत अच्छी ढंग से। आपकी एक्टिविटीज, आपका वे ऑफ टॉकिंग, बात करने का ढंग, बॉडी लैंग्वेज, सारी चीजें वो मित्र आपका अच्छी ढंग से आपको नोटिस कर रहा है, हर चीज नोटिस कर रहा है, एक एक चीज बहुत बारीकी से।
लेकिन आप पहले अपने आप को तो संभालिए, पहले तो आपको अपने आप को संभालना है। अगर आप अपने आप को संभालेंगे और फाइनली ये डिसाइड करेंगे कि आफ्टर ऑल आपको करना क्या है, तभी तो कुछ आगे स्टेप ले पाएंगे। अभी अगर मैं सुबह कुछ और सोचता हूँ, दोपहर कुछ और, शाम को कुछ और, रात को कुछ और, तो डिसीजन मैं क्या ले पाऊंगा? नहीं ले पाऊंगा। और कई बार मानसिक तौर पे भी परेशानी रहेगी आपको, दिमागी तौर पे भी परेशान रहेंगे। और परेशानी का कारण जो है वो कोई खास ऐसा नहीं होगा, वो आपकी अपनी खुद की समस्याएं ही रहेंगी, वो निगेटिव थॉट्स जिसको कहते हैं ना। तो निगेटिव थॉट्स को बिल्कुल जगह ना दें अपने दिल और दिमाग में, पॉजिटिव सोच रख करके आगे चलें। क्योंकि आपका जो मित्र है ना, उसका मैं आपसे बिल्कुल ये चीज बताना चाहूंगा कि पूरे महीने 9 अप्रैल से लेके और महीने की आखिरी तारीख तक अप्रैल की, जो आपका मित्र है वो आपके प्रति उसका झुकाव काफ़ी अच्छा रहने वाला है। लेकिन यहाँ पर जो है ना, जो मैं देख पा रहा हूँ, आप उन चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं या समझ करके भी पता नहीं किस उलझन में हैं। इतना मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर आप प्रपोज करेंगे तो आपका प्रपोजल तो आपके मित्र के द्वारा एक्सेप्ट कर ही लिया जाएगा। और यहाँ पर एक और अच्छी बात है जो आपके फेवर में जाती दिख रही है कि ये जो संबंध है, इन संबंधों की चर्चा अगर आप अपने घर में अपने पेरेंट्स आदि के साथ भी करते हैं तो उनको भी इसको लेकर के कोई विशेष परेशानी हो इसकी भी संभावना नहीं है। ये भी बात है। अब ये आप पर डिपेंड करेगा कि आप चीज़ों का कैसे लाभ ले, ले पाते हैं या नहीं ले पाते हैं। मैंने आपको सारी चीज़ें स्पष्ट कर दी हैं यहाँ पर। और साथियों, मैं आपसे इतना भी बता दूं कि अगर आपने थोड़ा सा बोल्डली डिसीजन लिए और समझदारी के तरीके से लिए तो यहाँ पर एक बड़ा सुंदर शादी का योग भी बनेगा आपके लिए। और वो शादी जो है, आप जो योग बनेगा वो 24 तारीख से बनेगा, 24 अप्रैल से, लास्ट के एक हफ्ता होगा, उसमें आप विवाह भी संपन्न कर सकते हैं। आगे बात करते हैं कि अगर आप लिव इन रिलेशन में हैं या लव अफेयर चल रहा है आपका, तो कैसे हालात रहेंगे। प्रिय साथियों, अगर आप लिव इन रिलेशन में हैं, आपके मित्र का आपको भरपूर सहयोग मिलेगा, जितना आप सोचेंगे उससे कहीं अधिक मिलेगा।
लेकिन आप अपनी उलझनों में ही इतने परेशान और उलझे हुए रहेंगे कि आपके लिए ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा मैनेज करना कि आप उनको समय कब और कैसे दे पाते हैं या नहीं दे पाते हैं। बावजूद इन सारी चीजों के कमियां आपकी तरफ से ही दिखाई दे रही हैं इस महीने। जो भी कमियां रहेंगी, आप अगर हम ये भी कहें कि थोड़ा सा महीने के आरंभ से और मध्य के बीच में तो ज़्यादा आप उसको एंजॉय नहीं कर पाएंगे अपनी मित्रता को, जिसके साथ आपका अफेयर है या आप लिव इन रिलेशन में बहुत ज़्यादा। लेकिन हाँ, इस बात के अधिक चांसेस बन रहे हैं कि माह के उत्तरार्ध में जाकर के आप थोड़ा एंजॉय कर लें। और माह के उत्तरार्ध में यह भी बता दें कि अगर आपका शादी विवाह का भी कोई इरादा है तो उसका भी योग बन रहा है, शादी भी संपन्न आप कर पाएंगे अगर चाहेंगे तो। <clears throat> और इसके आगे बात करते हैं जो नंबर तीन के जो विवाहित महिला पुरुष हैं, मैरिड कपल्स हैं, उनके विषय में जानेंगे। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूंगा कि देखिए, जो आपका वैवाहिक जीवन है वो उसमें सुखों में तो किसी प्रकार की कोई विशेष कमी मुझे होती दिखाई नहीं देती, चीज़ें सही चलेंगी, थोड़ी बहुत कुछ विपरीत दिशा में भी चलती नजर आएंगी, लेकिन अधिकतर जो चीज़ें हैं वो सही दिशा में ही जाती हुई दिख रही हैं वैवाहिक जीवन में। हाँ, इतना मैं जरूर कहूंगा कि देखिए, 24 तारीख के बाद, 24 से लेकर 30 अप्रैल तक का जो समय है, इसमें आपका जो जीवन साथी है, लाइफ पार्टनर है, उसको हेल्थ के कुछ इश्यूज हो सकते हैं, हेल्थ की समस्या बन सकती है, उसका ध्यान रखिएगा। बात करेंगे कि आप विवाहित हैं लेकिन फिर भी या तो पहले से कहीं आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है, अगर चल रहा है तो उसके हालात कैसे रहेंगे? उसके हालात ऐसे रहेंगे कि आप का जो मैंने अभी कहा कि वैवाहिक जीवन में जो आपका जीवन साथी है उसको माह के अंतिम जो दिन होंगे उसमें थोड़ी स्वास्थ्य को लेकर के समस्या हो सकती है। और यहाँ पर वही अंतिम दिनों में आप अपने उस मित्र के साथ भरपूर तरीके से एंजॉय करेंगे। अब मैं जो कहना चाहता हूं वो ये कहना चाहता हूं कि आपका जो लाइफ पार्टनर है उसकी हेल्थ के जो इश्यूज की मैं बात कर रहा था या कर रहा हूं, उसके पीछे भी एक मुख्य कारण आपकी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स वाली बात हो सकती है। इस ये उससे एक तरीके से चीज़ें जो हैं आपस में लिंक्ड हो रही हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको समझनी है, देखनी है कि भाई आप एक तरफ ही जो रिलेशनशिप है, चाहे मैरिज वाली हो या फिर वो एक्स्ट्रा मैरिटल, एक ही दिशा में चल पाएंगे। अगर आप सोचते हैं कि मैं दोनों चीज़ों में दो नाव में पाँव रख करके चलूंगा तो वो थोड़ा सा इस महीने आपके लिए मुश्किल लगता है। आगे बात करते हैं कि भाई अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो कैसा रहने वाला है आपके लिए, वृश्चिक लगन राशि के जातकों के लिए। प्रिय साथियों, अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो यहां पर मैं आपसे कहना चाहूंगा कि देखिए, इस बात का जरूर ध्यान रखिए, यूं तो आपका जो मित्र है अगर आप उसको अप्रोच करेंगे, मिलने के लिए कोशिश करेंगे, तो उसका पॉजिटिव एटीट्यूड ही आपको देखने को मिलेगा। और आप अगर अभी तक आपकी मुलाकात नहीं हुई है और आप मुलाकात करने के लिए अगर एफर्ट डालते हैं, कोशिश करते हैं, तो वो भी पॉसिबल होने की संभावना है, मुलाकात होने की बात। और उनकी तरफ से तो मुझे पॉजिटिव ही चीज़ें नज़र आती हैं आपके लिए, लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे आप में थोड़ा गड़बड़ लगता है, कुछ ना कुछ स्टेप आपके द्वारा लगता है कि कोई गड़बड़ हो सकती है। या तो जल्दबाजी में आप कोई गलती कर बैठेंगे या जाने अनजाने आपसे कोई गलती हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं जो आपको थोड़ा सा सतर्क भी करूंगा, सावधान भी करूंगा कि जरा जो भी स्टेप लें सोच समझ करके लें। एक तो जल्दबाजी में कोई ना ले, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड ना हो कि भाई मेरा मित्र तो देखो अब क्या कहते हैं, कहाँ तो ऐसा सोचता था, ऐसा कहता था और आज मैं मिला हूँ तो अब तो कुछ और ही बात है, मुझे तो यकीन ही नहीं आया कि मैं अपने कानों पर कि मैं वही बात सुन रहा हूँ जो मैं एक्सपेक्ट करता था अपने उस मित्र से। तो अगर ऐसा हुआ है तो हमारा ब्रेकअप ही क्यों हुआ, हम अलग ही क्यों हुए, हमारे बीच में जब कोई वाद विवाद था ही नहीं। आप ऐसा भी सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे। लेकिन मैं आपसे यहाँ पर एक बात जरूर कहूँगा साथियों कि परिस्थितियों का नाजायज फायदा व्यक्ति को कभी नहीं उठाना चाहिए। आपसे भी मेरा यही कहना होगा कि देखिए, अगर आपका मित्र चीज़ों को भुला करके जो भी पास्ट में हुआ, अगर वो आपकी तरफ बढ़ रहा है या आपको लेकर के कुछ अच्छी सोच है, तो आपको भी उसके सेंटिमेंट्स की रेस्पेक्ट करनी चाहिए। आपके दिल में भी उसके लिए एक प्यार तो होता ही है, प्राइम चीज होती है, लेकिन रेस्पेक्ट भी होनी चाहिए साथ के साथ, अगर आप उसको सच्चा प्यार करते हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे, मैं इसलिए ये बातें कर रहा हूँ कि यहाँ पर सच्चा प्यार होते हुए भी कई बार व्यक्ति कुछ गलत स्टेप ले जाता है और इसी बात के संकेत ग्रहों की ओर से मिल भी रहे हैं। तो आपको मैं उन बातों के लिए यहाँ पर सावधान करना चाहता हूँ साथियों, उससे आप थोड़ा सतर्क रहिएगा। अगर आप इन चीज़ों को लेकर के सतर्क रहे, सोच सोच समझ करके आपने स्टेप लिए, तो चीज़ें आगे आपके हक में बहुत अच्छे ढंग से जाने वाली मुझे लगती हैं, चीज़ें बहुत सही रहेंगी।
तो प्रिय साथियों, ये था वृश्चिक लगन राशि के जो हमारे मित्र थे उनका मंथली love rashifal अप्रैल 2024 का। आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक जरूर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक से अधिक मात्रा में अगर ये वीडियो शेयर करेंगे तो दूसरे लोग भी इस जानकारी का लाभ ले पाएंगे। और यदि आप चाहते हैं कि हमारे आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस बनते हैं वे सारे वीडियोस समय रहते विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ, तो फिर आप जो बेल आइकन है उसको पुश जरूर कर दीजिए। तो प्रिय साथियों, अब हम आपसे, अपने दर्शकगणों से, मित्रगणों से इजाज़त चाहेंगे और अपनी वाणी को भी यहाँ पर विराम देंगे। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।